Hello Friends, मैं हूँ आपका दोस्त सहीत पर्वेश तो दोस्तों आज की इस वीडियो में यहाँ पर हम बैल्ट बनाना सीखेंगे इस से जो पिछली वीडियो में डालीती से पहले उसमें बैल्ट चिपकाना बताया था और आज की इस वीडियो में हम बैल्ट बनाना बताएंगे ठीक है इसी तरहां मैं आपको वीडियो बताता रहूँगा ठीक है तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा हमने यहाँ बैल्ट लिया है और यहाँ पर हमने धाई इंच चोड़ा इसका अस्तर कटिंग कर लिया है ठीक है अस्तर कटिंग करने के बाद अब हमें यहाँ पर एक पॉकिट कटिंग की है और जिसकी लंबाई हमने यहाँ पर लिये 7 इंच और जो चोड़ाई लिये है वो 6 इंच लिये है अब इसको हम इस तरीके से यहाँ पर सिलाई लगाएंगे इसको उपर से 1,5 इंच छोड़ने के बाद अब दोस्तों इसके कोने हम कट कर देंगे इस तरीके से और कोने कट करने के बाद इसको हम पलट लेंगे तो दोस्तों हम ने यहाँ पर टिकेट पॉकिट पलटने के बाद इस पर लगा दी है किनार की सिलाई यानि लपकी सिलाई उसके बाद दोस्तो हमें यहाँ पर एक हुग बाला बैलिट होता है ठीक है जिसमें हुग लगते हैं और एक होता है जिसमें टिकेट पॉक्ट लगाते हैं तो दोस्तो अब हमें यहाँ पर क्या करना होगा अब हमें यहाँ पर लगाना है एक निशान इस तरीके से इस कट से क इससे हम 1.5 इंच आगे जाके एक निशान लगा देंगे तो दोस्तों हमने यहां लगा दिया है निशान हमारा सीट का और यहां से 1.5 इंच आगे जाके एक निशान लगा दिया है उसके बाद में हम यहां पर टिकेट पॉकेट लेंगे इस तरीके से और यहां पर इस परकार रख देंगे लखने के बाद यहां पर लगा देंगे एक सिलाई फिर हमें इस तरीके से इसको पलटना है और पलटने के बाद इस पे भी किनार की सिलाई लगा देंगे तो दोस्तो हमने यहां पर सिलाई लगा दी है इस तरीके से सिलाई लगाने के बाद अब हमें यहां पर अस्तर लेना है और अस्तर को यहां पर हम पलट लेंगे एक साइट से इस तरीके से इसको पलट लेंगे और यहां पर सिलाई लगा देंगे इसी तरह हमें दूसरी सैट से भी अस्तर को पलट लेना है और पलटने के बाद अब हमें यहां पर क्या करना होगा इस परकार रखेंगे और रखने के बाद इसको यहां से मिलाना होगा ठीक है यह इस तरीके से यहां से मिला लेंगे और इसको इस तरीके से पकड़ेंगे पॉकिट को अपनी और यहां पर रखेंगे और सिलाई लगा अब हमें यहां पर इस परकार इसको पलटना है और यहां पर हम किनार की एक सिलाई और लगा देंगे तो दोस्तो हम यहां पर टांक ही बाद देंगे किस परकार हमने यहां पर एक टांकी बाद दी है और दूसरी सेट में भी हम यहां पर इस तरीके से एक टांकी बाद देंगे इस परकार कि ऐसे रखेंगे उससे लाई लगाते हैं तो दोस्तो हमने यहां पर इस पाक टो कर लिया है पिलकुल कंपलीट आप देख सकते हैं अब हमें इस पर परकार करना है और यहां से आप देख सकते हैं इस परकार हमने लाई बाद रखेंगे 2% अपनी पॉकिट का बड़ी फिनिशिंग से यहां पर तयार कर ली है अपनी पॉकिट को उसके बाद अब हमें उठाना है यह वाला हिस्सा और इसको हम यहां से इस पर कार रखेंगे जहां से हमारा कट है यह वाला ठीक है दूसरा वाला कट है यहां से इस तरीके से इसको फोल लेंगे और सिलाई लगा देंगे पूरी अब हमने यह सिलाई लगा दी है सिलाई लगाने के बाद अब इसके उपर से हमें एक सिलाई लगाना है पहले हैं कि अब है अब है अब हुआ है आज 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 यहां से ताया बगारा कट कर लेंगे ठीक है तो यहां पर हमारे belt हो चुके है complete तो दोस्तों हमने यहां पर हमारे belt हो चुके हैं बिल्कुल complete आप देख सकते हैं यहां पर बहुत ही finishing से हमारी यहां pocket भी बन गई है ठीक है और यहां पर belt तयार हो चुके हैं तो दोस्तों आपको my video कैसे लेगी कमेंट्स करके ज़रूर बताएं अगर आपको माई वीडियो अच्छी लेगी है तो उसे लाइक और शेयर करना ना भूले हैं चलिए दोस्तों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में ठैंक्स फॉर वाचिंग